कातिल चाहे जितना भी शातिर हो, वारदात से जुड़े सबूत उनसे छूट ही जाते हैं। जी हां, ankita bhandari मर्डर मामले से जुड़े कई ऐसे ऑडियो टेप आपने सुने होंगे जो वाकई में इस मर्डर मामले का पूरी तरीके से राज खोल कर रख देता है। लेकिन इसी ऑडियो में जो राज है उस राज को आप अभी तक ठीक से नहीं समझ पाए होंगे। तो चलिए मैं आपको बताता हूं कि आखिर उस ऑडियो में वो कौन सी चीजें हैं जो वाकई में अब Pulkit Arya के लिए बहुत ही बड़ा खतरा बन चुका है। दोस्तों, उन्होंने फोन पर अंकिता के दोस्त पुष्प से जो बातचीत की है उस बातचीत में ये है कि जब वो ऋषिकेश से घूमकर वापस लौटे तो अंकिता का जो फ़ोन है वो ऑफ था। फ़ोन ऑफ होने की वजह से उन्होंने रिजॉर्ट के मालिक Pulkit Arya से फ़ोन मांगा और उन्होंने फ़ोन दे दिया। और रात भर के लिए ऐसा नहीं होता है, लेकिन एक मिनट के लिए हम इसको मान लेते हैं। अब आप इस चीज़ को जानिए कि जब उन्होंने इस बात का हवाला दिया कि अंकिता का फ़ोन ऑफ था इसलिए मैंने उनको दिया, आप बताइए कि रिजॉर्ट में फ़ोन ऑन होने में कितना देर लगता है? वहाँ पर बिजली की सुविधा है, ऐसी स्थिति में कोई आदमी रात भर के लिए अपना फ़ोन बिल्कुल भी नहीं दे सकता है। अब दूसरी बात में जो झूठ पकड़ा जा रहा है वो झूठ ये है कि Pulkit Arya ने कहा है कि अंकित के जरिए अंकिता के कमरे तक रात के 9 बजे के बाद खाना पहुंचाया गया था, लेकिन उन्हें पता नहीं है कि उन्होंने खाना खाया या फिर नहीं। अगर खाना खाया होगा तो खाली प्लेट होगा रूम में रखा हुआ, अगर नहीं खाया होगा तो फुल प्लेट रूम में रखा होगा। ऐसा कोई भी सबूत उनके कमरे से नहीं मिला है, यानी कि झूठ के बाद झूठ, लेकिन ये झूठ अब शीशे की तरह साफ हो गया है। दोस्तों, अगर आप भी अंकिता को न्याय दिलाने में हमारी मदद करना चाहते हैं तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, आगे के अपडेट के लिए चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार।